Hello everyone, welcome to MS Education TV. Eleventh class के जितने भी स्टूडेंट हैं एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखें। इस वीडियो में आपको economics सब्जेक्ट का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। यदि आपको और भी सब्जेक्ट के सॉल्यूशन देखने हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। और यदि आपको क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने हैं विद आंसर तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, न्यादर्श की विश्वसनीयता मुख्य रूप से किस बात पर निर्भर करती है? तो इसमें पहला ऑप्शन है न्यायदर्श के आकार पर, यह भी राइट है। परगणकों के प्रशिक्षण पर यह भी राइट है। न्यायदर्श की विधि पर यह भी राइट है। तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट, यानी कि उपरोक्त सभी जो है बिल्कुल क्या है सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभाजन मूल्य का एक प्रकार है। तो इसमें देखिए माध्यिका भी सही है, जो है चतुर्थक भी सही है। तो इसमें जो है सी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट, यानी कि ए और बी दोनों ही क्या है राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संचयी आवर्ती वक्र की रचना की जा सकती है। तो इसमें देखिए पहला है स से कम विधि द्वारा, ये भी सही है, स से अधिक विधि के द्वारा। तो इसमें जो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट, यानी कि दोनों ए और बी क्या है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अनुसंधान की विधि द्वारा मौलिक रूप से इकट्ठे आंकड़े कहलाते हैं, तो उनको हम क्या बोलते हैं प्राथमिक आंकड़े, ठीक है। तो इसमें जो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औपनिवेशिक शासन के समय भारत की जनसांख्यिकीय विशेषता थी। तो इसका जो है पहला ऑप्शन है उच्च जन्म दर, ये भी सही है, उच्च मृत्यु दर ये भी सही है, उच्च शिशु दर ये भी सही है। तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट, यानी कि उपरोक्त सभी क्या हो जाएंगे सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च सहज संबंध की स्थिति में जो आर की जो वैल्यू वो क्या होगी? तो आर की जो वैल्यू वो 0.75 से क्या रहेगी बड़ी। तो इसमें जो है डी ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि साख के मुख्य साधन है। तो कृषि साख के मुख्य साधन क्या है? व्यापारिक बैंक, ये भी सही है। नेक्स्ट है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, ये भी सही है। कृषि सहकारी साख समितियां, ये भी सही है। तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट, यानी कि उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्वजनिक क्षेत्र का संकुचन एक उपाय है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा निजीकरण का। तो इसमें जो यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शहरी शहरी क्षेत्र में पाई जाने वाली बेरोजगारी है। तो शहरी क्षेत्र में जो किस टाइप की बेरोजगारी बेरोजगारी पाई जाती है? तो औद्योगिक बेरोजगारी भी सही है और शिक्षित बेरोजगारी भी सही है। तो इसमें जो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट, यानी कि उपरोक्त दोनों दोनों ही ऑप्शन क्या हो जाएंगे बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, धारणीय विकास का प्रतिपादन किस रिपोर्ट में किया गया? तो ये किस रिपोर्ट में किया गया था? ओवर कॉमन फ्यूचर। तो इसमें जो है ओवर कॉमन फ्यूचर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे ट्रू फॉल्स आपको बताने हैं। तो इसमें दिया गया है कि द्वितीयक आंकड़े मौलिक होते हैं, तो द्वितीयक जो आंकड़े होते हैं वो मौलिक नहीं होते। तो इसमें जो क्या जाएगा फॉल्स, यानी कि ये जो स्टेटमेंट है क्या है गलत। नेक्स्ट है, जनगणना हेतु भारत में प्रतिदर्श विधि प्रयोग की जाती है। तो ये भी जो है सेकंड जो सेंटेंस है यानी कि जो वाक्य है ये भी क्या हो जाएगा रॉन्ग।
नेक्स्ट है, आंकड़ों को सारणी में प्रदर्शित किया जा सकता है, तो ये बिल्कुल राइट है। जो आंकड़े होते हैं, जो डाटा होता हो, उनको हम जो है सारणी में यानी कि टेबल में भी जो है रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो इसका क्या आ जाएगा राइट आंसर ट्रू यानी कि सही। नेक्स्ट है, समांतर माध्य ज्ञात करने का जो फार्मूला ये दे रखा है, तो ये जो फार्मूला है बिल्कुल सही है, यानी कि ये जो इसी तरीके से हम जो है अर्थमेटिक मीन निकाल सकते हैं। तो 14 का भी जो है बिल्कुल राइट आंसर क्या होगा, ट्रू, यानी कि ये जो है ये भी क्या बिल्कुल सही है। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन दिया रखा है कि सहज संबंध गुणांक का मूल्य ऋणात्मक नहीं होता, तो ऋणात्मक हो सकता है, तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स। तो इसमें जो है इसमें क्या आ जाएगा, फॉल्स। नेक्स्ट है, भावी पीढ़ी के कल्याण हेतु धारणीय विकास उत्तरदायी है, तो धारणीय विकास जो है क्या उत्तरदायी है, तो बिल्कुल सही बात है, ये ट्रू है, यानी कि भावी जो पीढ़ी है उसके कल्याण हेतु जो धारणीय विकास बिल्कुल उत्तरदायी है। नेक्स्ट देखिए, ऐच्छिक बेरोजगार को बेरोजगार नहीं माना जाता, तो ऐच्छिक बेरोजगार का मतलब होता है जो खुद ही जो है बेरोजगार है, यानी कि उसकी इच्छा नहीं है काम करने की, तो उसको एक तरीके से बेरोजगार नहीं मानते। तो बिल्कुल सही बात है, वो बेरोजगार है ही नहीं, क्योंकि उसके तो जो है मन ही नहीं है, उसकी नीयत ही नहीं है काम करने की। नेक्स्ट है, नई आर्थिक नीति 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे से लागू की गई, तो ये बिल्कुल सही बात है, 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे से जो लागू की गई थी नई आर्थिक नीति। नेक्स्ट है, S I D B I bank लघु उद्योगों को ऋण प्रदान करता है, तो बिल्कुल सही है, ये जो छोटे जो उद्योग हैं उनको ऋण देते हैं। नेक्स्ट है, विशुद्ध बचतों से आर्थिक समृद्धि को मापा जाता है, तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स। तो इसमें जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, फॉल्स। ये जो स्टेटमेंट है क्या देखिए गलत। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे आपको ब्लैंक फिल करने हैं। प्रत्येक अनु प्रत्यक्ष अनुसंधान अपेक्षाकृत खालिस्तान महंगी विधि है, तो कैसी महंगी विधि है, अधिक। तो इसमें जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसमें ब्लैंक में क्या आएगा, अधिक। नेक्स्ट है, सारणी का एक अनिवार्य भाग है, तो सारणी का जो है अनिवार्य भाग क्या है, शीर्षक। तो इसमें जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, इस ब्लैंक में क्या आ जाएगा, शीर्षक। नेक्स्ट देखिए, खालिस्तान विभाजन मूल्य का एक प्रकार है, तो इसमें जो राइट आंसर क्या आ जाएगा, माध्यिका। माध्यिका जो है विभाजन मूल्य का जो है क्या है, प्रकार है। नेक्स्ट देखिए, खालिस्तान आंकड़ों को चार बराबर भागों में बांटता है, तो कौन जो है आंकड़ों को चार बराबर भाग में बांटता है, ये काटता है जो क्वार्टाइल, ठीक है, यानी कि चतुर्थक। तो इसमें जो पहला क्या होगा, बिल्कुल अपना राइट। नेक्स्ट देखिए, खालिस्तान ने श्रेणी सहसंबंध गुणांक का निर्माण किया है, तो किसने किया है, स्पीयरमैन ने। तो इसमें जो ब्लैंक में क्या आ जाएगा अपना, स्पीयरमैन। स्पीयरमैन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हम खालिस्तान क्षेत्र को तृतीय क्षेत्र में शामिल करते हैं, तो कौन से क्षेत्र को करते हैं, बीमा, यानी कि जो बीमा होते हैं कौन से क्षेत्र में आते हैं, तृतीय क्षेत्र में।
नेक्स्ट है, नई आर्थिक नीति में खालिस्तान को शामिल किया जाता है। जो नई आर्थिक नीति है उसमें किसको शामिल किया जाता है, यानी कि निजीकरण को। तो इसमें जो राइट आंसर किया जाएगा निजीकरण, यानी कि प्राइवेटाइजेशन। नेक्स्ट है, मौसमी बेरोजगारी सामान्यतः खालिस्तान में पाई जाती है। तो मौसमी जो बेरोजगारी किस में पाई जाती है, कृषि के अंदर, फार्मिंग के अंदर, यानी कि एग्रीकल्चर के अंदर। नेक्स्ट है, आर्थिक विकास तथा धारणीय विकास में अंतर खालिस्तान जाता है। तो इसमें जो है अंतर, यानी कि जो धारणीय और जो आर्थिक विकास होते हैं इनमें जो है अंतर क्या है, पाया जाता है। तो यहाँ पे डिफरेंस पाया जाता है, अंतर पाया जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या आ जाएगा, पाया जाता है, यानी कि ये बात जो है ट्रू एक तरीके से। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे भारत में पंचवर्षीय योजनाएं खालिस्तान से प्रारंभ हुई। तो भारत में जो है पंचवर्षीय योजनाएं कब से प्रारंभ हुई, इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे ताकि मुझे पता चले कि आपने वीडियो को ध्यान से देखा और आपको कितनी नॉलेज है। फिर मैं आपको कमेंट सेक्शन में बताऊंगा कि आपका जो आंसर है वो राइट है या रॉन्ग है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको करेक्टली मैच करना है, ठीक है। तो सबसे पहला दिया गया कि भारत की पहली औद्योगिक नीति, तो भारत की जो पहली औद्योगिक नीति कब लागू हुई थी, 1948 में। तो यहाँ पे मैं ऑप्शन दिखा देता हूँ आपको। तो इसमें जो पहला जो है इसकी मैचिंग किसके साथ हो जाएगी, ई के साथ, यानी कि पहली जो है औद्योगिक जो नीति थी कौन सी, 1948। नेक्स्ट है विभाजन मूल्य, तो विभाजन मूल्य जो है क्या हो जाएगा, चतुर्थक। तो इसमें जो है 32 का जो है मैचिंग किसके साथ हो जाएगी, डी के साथ। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे दिया गया है गणितीय औसत। गणितीय औसत क्या है, समानांतर माध्य। तो ये हम ऑप्शन देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए समान जो है समांतर माध्य, यानी कि अर्थमेटिक मीन, समांतर माध्य, ये किसके साथ मैचिंग है, गणितीय औसत के साथ। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं 34 सह संबंध गुणांक। तो इसमें यहाँ पे देखेंगे तो इसके जो है इसका जो संबंध है किससे है, इनका है कार्ल पियर्सन से, यानी कि सह संबंध जो गुणांक है इसका संबंध किससे है, कार्ल पियर्सन से। नेक्स्ट देखिए MRTP एक्ट में छूट है, तो ये क्या हो जाएगा, उदारीकरण। इसकी जो मैचिंग है वो किसके हाथ हो जाएगी, उदारीकरण। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ उदारीकरण कहाँ पे है, तो ये स्टार्टिंग में दिया गया है, यानी कि इसकी जो मैच है MRTP एक्ट में छूट, ये किसका जो मैच किससे है, उदारीकरण से। नेक्स्ट देखिए चकबंदी, चकबंदी का संबंध किससे है, तो ये क्या है, सुधार भूमि से। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, शायद ये रहा। यहाँ पे आपको याद रखना है इनका जो संबंध है किससे, भूमि सुधार से। किसका संबंध है, जो है चकबंदी का। नेक्स्ट है कृषि साख। कृषि साख का जो संबंध है किससे, ये है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक से, यानी कि कृषि साख का जो संबंध है ये है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, देखिए निवेश। निवेश का जो है मैचिंग किसके साथ है, आर्थिक क्रिया के साथ, यानी कि निवेश करना, यानी कि इसका जो संबंध है वो किससे है, आर्थिक क्रिया से। तो यहाँ पे स्टार्टिंग में ऊपर दिया गया है बी ऑप्शन में।
नेक्स्ट है सरल दंड आरेख। तो सरल दंड आरेख का जो है संबंध किससे है? ये हो जाएगा आपका आंकड़ों को चित्रीय प्रदर्शन। नेक्स्ट देखिए कैलोरी मापदंड। तो कैलोरी मापदंड का जो संबंध है किससे है? ये निर्धनता का माप से है, यानी कि पॉवर्टी। तो निर्धनता जो है फर्स्ट में दी गई है स्टार्टिंग में, तो यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हैं लास्ट वाले की जो मैचिंग किससे हो जाएगी? निर्धनता से। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे वेरी शॉर्ट जो है क्वेश्चन दिए गए हैं जिनके आंसर जो है वैसे तो आप इनको जो है अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है कि यादृच्छिक या दैव निर्देशन विधि से आप क्या समझते हैं? तो इसका आंसर आपको बताना है कि ये जो है क्या होती है। ठीक है, देखिए दैव निर्देशन विधि वह विधि है जिसके अंतर्गत समग्र की प्रत्येक इकाई के प्रतिदर्श, प्रतिदर्श का मतलब होता है सैंपल के रूप में चुने जाने का संभावना होती है, जैसे कि लॉटरी, लॉटरी जो इसका क्या है एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है सह संबंध गुणांक की दो विशेषताएं बताएं। तो इसकी दो विशेषता आपको बतानी है। पहली है इसमें जो आर की जो वैल्यू होती है यानी कि सह संबंध गुणांक की जो वैल्यू होती है माइनस वन से लेकर प्लस वन तक होती है, के मध्य जो है होती है। सेकंड अगर इसमें बात करें तो इसकी एक और जो है विशेषता है कि असंबंधित चरों के मध्य इसका मूल्य सदैव शून्य होता है। और नेक्स्ट है यह ऋणात्मक अथवा धनात्मक दोनों हो सकती है। नेक्स्ट है स्वतंत्रता के समय भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि की स्थिति को संक्षेप में वर्णन करें। तो स्वतंत्रता के समय भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि की स्थिति दयनीय थी। इसमें परंपरागत तकनीकों का प्रयोग कर उत्पादन किया जाता था। प्रति हेक्टेयर उत्पादकता काफ़ी कम थी। मौसमी कृषि की जाती थी, यानी कि मौसम के अकॉर्डिंग, यानी कि जब बारिश होगी उसके अकॉर्डिंग। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे आपको जो है इसका जो है समांतर माध्य बताना है, यानी कि मीन बताना है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे व्यक्ति हैं चार, उनकी आय दे रखी दस हज़ार, व्यक्ति पाँच, उनकी आय बीस हज़ार, यानी कि एक व्यक्ति की आय दे रखी है तो चार व्यक्तियों की चालीस हज़ार हो जाएगी, पाँच की हो जाएगी एक लाख। इसी तरीके से एक व्यक्ति की तीस हज़ार है तो तीन व्यक्ति हैं, एक व्यक्ति की चालीस हज़ार है दो व्यक्ति हैं, एक व्यक्ति की पचास हज़ार है, ऐसे नौ व्यक्ति हैं। तो आपको टोटल जो है मीन बताना है। तो देखिए सबसे पहले हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं इन दोनों की। अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे देखिए दस हज़ार की और चार की मल्टीप्लाई करेंगे तो कितनी आ जाएगा चालीस हज़ार। यहाँ पे मैं एक बार दोबारा से लिख लेता हूँ, चार की और जब दस हज़ार की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगी आपकी चालीस हज़ार। नेक्स्ट है बीस हज़ार सैलरी है, से पाँच व्यक्ति हैं तो इनकी जो सैलरी है कितनी आ जाएगी एक लाख। ठीक है, यहाँ पे मैं कोमा लगा देता हूँ ताकि पता चल जाए। नेक्स्ट है तीस हज़ार के तीन जो है ऐसे व्यक्ति तीन हैं तो इनकी सैलरी कितनी हो जाएगी नब्बे हज़ार। चालीस हज़ार वाले दो हैं तो इनकी सैलरी कितनी हो जाएगी अस्सी हज़ार। और पचास हज़ार सैलरी लेने वाले नौ हैं तो इनकी सैलरी कितनी हो जाएगी चार लाख पचास हज़ार। तो मीन निकालने का एक फार्मूला होता है सभी का जोड़ ऊपर लिख देंगे। तो यदि आप सभी को जोड़ेंगे तो इन सभी का जोड़ आ जाएगा सात लाख साठ हज़ार। ठीक है, डिवाइड में टोटल व्यक्ति कितने हैं तो चार और पाँच कितने हो जाएंगे नौ, नौ और तीन बारह, बारह और दो कितने हो जाएंगे चौदह, चौदह और जो नौ है ये कितने होते हैं तेईस। तो टोटल जोड़ कितना आएगा तेईस। इसको सोल्व करने के बाद कितना आंसर आता है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं ताकि पता चले कि आपने जो इस क्वेश्चन को सोल्व किया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए, भारत में निर्धनता के कोई दो कारणों की व्याख्या कीजिए। तो भारत में जो निर्धनता के जो दो कारण क्या है, एक पहला है राष्ट्रीय उत्पादन का कम होना, दूसरा है जनसंख्या का अधिक दबाव, तीसरा है बेरोजगारी का उच्च स्तर और चौथा है शिक्षा का अभाव आदि। तो कोई भी आप दो कारण लिख सकते हैं। नेक्स्ट है, एक अच्छे वर्गीकरण के मुख्य तत्वों की व्याख्या कीजिए। तो इसमें देखिए, पहला है व्यापकता, दूसरा है स्पष्टता, तीसरा है सजातीयता, चौथा है स्थिरता और पांचवा है लोचशीलता आदि। और इनके जो व्याख्या आप अपनी लैंग्वेज में कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, परिभाषित कीजिए बहुगुणी दंड आरेख क्या होता है। तो देखिए, बहुगुणी दंड आरेख वे दंड आरेख हैं जो दो या दो से अधिक तथ्यों के आंकड़ों को प्रस्तुत करता है। सेकंड है, आयत चित्र क्या है। तो आयत चित्र वह रेखा चित्र है जिसमें अखंड जो है अखंडित अथवा सतत श्रृंखला से संबंधित मदों तथा उनकी आवृत्तियों को आयतों के रूप में जो है ग्राफ पेपर पर दर्शाया जाता है, यानी कि आयत जो है इस तरीके के जो चित्र होते हैं। नेक्स्ट है बहुभुज यानी कि पॉलीगन। पॉलीगन वो होते हैं जिसमें दो से ज़्यादा साइड होते हैं और क्लोज फिगर होता है। तो इस तरीके से जैसे कि आपका ट्रायंगल, रेक्टेंगल, रेक्टेंगल की जगह आप इसको क्वाड्रिलेटर बोल सकते हैं, ठीक है, कैसे भी आकर से हो सकती है। नेक्स्ट है पेंटागोन, हेक्सागोन, हेप्टागोन, ऑक्टागन, नानागन, ये बहुत सारे जो पॉलीगन है। नेक्स्ट बात करते हैं, देखिए नेक्स्ट है जो है भूयिष्ठक या फिर बहुलक या माध्यिका तथा चतुर्थक को परिभाषित किया। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बहुलक के बारे में। तो किसी श्रृंखला के उस मूल्य को कहते हैं जो श्रृंखला में सबसे अधिक बार आता है, उसको क्या बोलते हैं, बहुलक। नेक्स्ट बात करते हैं माध्यिका। माध्यिका किसी श्रृंखला का वह मूल्य है जो श्रृंखला को दो बराबर भाग में इस तरीके से विभाजित करता है कि एक भाग के सारे मूल्य माध्यिका से कम और दूसरे भाग के जो है सारे मूल्य उससे अधिक होते हैं। यानी कि अगर कोई बीच का जो है माध्यिका है तो जितने नंबर उधर हैं उतने उधर होंगे, यानी अगर तीन नंबर हैं तो उधर भी तीन ही मिलेंगे आपको। नेक्स्ट है चतुर्थक क्या होता है, इसका मतलब होता है चौथा भाग। यदि किसी श्रृंखला को चार बराबर भागों में विभक्त करते हैं तो प्रत्येक भाग की अंतिम इकाई कहलाती है, ठीक है, फोर्थ पार्ट। नेक्स्ट है कृषि साख के तीन स्थान जो है संस्थागत स्रोतों की व्याख्या कीजिए। तो इसमें देखिए पहला है व्यापारिक बैंक, दूसरा है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, तीसरा है सहकारी साख समितियां, चौथा है आरबीआई और पांचवा है नाबार्ड। तो इनको डिटेल में आप जो एक्सप्लेन खुद कर सकते हैं। नेक्स्ट है धारणीय विकास और आर्थिक विकास में किन्हीं तीन अंतरों की व्याख्या कीजिए। तो देखिए सबसे पहले आर्थिक विकास, ये क्या है, संकुचित धारणा है। और नेक्स्ट है धारणीय विकास, ये विस्तृत धारणा है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे आर्थिक विकास। तो आर्थिक विकास क्या है, ये अल्प विकसित तथा विकसित देशों हेतु प्रयोग किया जाता है। और जो धारणीय विकास है यहाँ पे देखिए, सॉरी, आर्थिक विकास क्या है, अल्प विकसित देशों हेतु प्रयोग किया जाता है। लेकिन जो ये आपका धारणीय विकास है ये है अल्प विकसित तथा विकसित देशों हेतु प्रयोग किया जाता है, ये दोनों के लिए जो प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट बात करें आर्थिक विकास, तो पर्यावरण संरक्षण तथा प्रदूषण, यानी कि पर्यावरण संरक्षण तथा प्रदूषण को महत्व नहीं देता है कौन, आर्थिक विकास। और धारणीय विकास की बात करें तो पर्यावरण संरक्षण तथा प्रदूषण को जो है महत्व देता है।
नेक्स्ट बात करें आर्थिक विकास के बारे में, तो वर्तमान पीढ़ी को अधिक महत्व देता है और धारणीय विकास की बात करें तो वर्तमान तथा भावी पीढ़ी दोनों को महत्व देता है। नेक्स्ट है आर्थिक विकास। आर्थिक विकास देखिए यह धारणीय विकास का एक भाग है, यानी कि ये जो है धारणीय विकास का क्या एक भाग है। और बात करें धारणीय विकास, इसमें आर्थिक विकास शामिल होता है। नेक्स्ट देखिए, भारत में पंचवर्षीय योजनाओं के दीर्घकालीन उद्देश्य बताइए। तो आप इनको एक्सप्लेन कर सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ। आर्थिक विकास को बढ़ावा देना, दूसरा है प्रति व्यक्ति आय एवं राष्ट्रीय आय में वृद्धि, तीसरा है पूर्ण रोजगार, चौथा है आय तथा धन का समान वितरण और पांचवा है आधारभूत संरचना का विकास। इसी के अथवा में एक और क्वेश्चन दिया गया है कि भारतीय नियोजन के चार मुख्य उपलब्धियां बताइए। तो पहली है राष्ट्रीय आय एवं प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि, दूसरी है पूंजी निर्माण की दर में वृद्धि, तीसरी है कृषि क्षेत्र का विकास, चौथा है उद्योगों का विकास, पांचवा है आधारभूत ढांचे का विकास, छठा है रोजगार में वृद्धि और सातवां है आधुनिकीकरण आदि। नेक्स्ट है अर्थव्यवस्था के उदारीकरण से क्या अभिप्राय है, इसके मुख्य उपाय बताएं। ठीक है, तो ये जो आप अपनी लैंग्वेज में जो आंसर लिख सकते हैं। इसी के अथवा में एक और क्वेश्चन दिया गया है कि आर्थिक सुधारों से क्या अभिप्राय है, आर्थिक सुधारों की आवश्यकता क्यों हुई है। ठीक है, तो आवश्यकता के जो है देखिए सबसे पहले देखिए भारत में आर्थिक सुधारों का मतलब उन नीतियों से है जिसके द्वारा अर्थव्यवस्था में कुशलता, उत्पादकता, लाभदायकता तथा प्रतियोगिता की शक्ति में वृद्धि करने के दृष्टिकोण से है। नई आर्थिक नीति के अंतर्गत भारत में 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे से प्रमुख आर्थिक सुधार लागू किए गए। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं इसकी आवश्यकता क्यों हुई। तो देखिए पहला है बढ़ता प्रतिकूल भुगतान शेष, दूसरा है खाड़ी संकट, तीसरा है राजकोषीय घाटे में निरंतर वृद्धि, चौथा है विदेशी विनिमय कोष में वृद्धि, पांचवा है मुद्रा मुद्रा स्फीति और छठा है सार्वजनिक क्षेत्र की असफलता आदि, जो इसके क्या थे कारण थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में बढ़ती हुई बेरोजगारी के कारणों का वर्णन कीजिए। तो भारत में देखिए बे, बे, जो बेरोजगारी वो किस कारण बढ़ रही है, तो इसके बहुत सारे कारण आपको पता ही होगा। जो है लिटरेसी रेट ज़्यादा हो गया है और जो नौकरियां वगैरह वो कम हो गई हैं। ठीक है, बाकी यार और भी बहुत सारे कारण हैं वो आप अपनी लैंग्वेज में इनको लिख सकते हैं। इसी की ओर में यहाँ पे एक और क्वेश्चन दिया गया है, इनमें से आप आंसर लिख सकते हैं। पहला है ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों के दो उदाहरण दीजिए। तो इसमें कौन कौन से, देखिए वे स्रोत जिनका देश में ऊर्जा उत्पन्न करने हेतु काफ़ी वर्षों से प्रयोग किया जा रहा है, इसके स्रोत कोयला, पेट्रोलियम पदार्थ, प्राकृतिक गैस तथा बिजली आदि हैं। नेक्स्ट देखिए, छिपी हुई बेरोजगारी क्या है, जिसको हम अदृश्य बेरोजगारी भी कहते हैं। तो छिपी हुई बेरोजगारी में उन व्यक्तियों को शामिल किया जाता है जो कार्य में लगे हुए होते हैं, परंतु उन्हें कार्य से हटाने पर कुल उत्पादन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इन लोगों को सीमांत उत्पादन शून्य होता है। नेक्स्ट देखिए, आधारित संरचना की परिभाषा जो है परिभाषा दीजिए। तो किसी अर्थव्यवस्था के पूंजी स्टॉक का वह भाग जो विभिन्न प्रकार की सेवाएं प्रदान करने हेतु जरूरी है, आधारित संरचना कहलाता है।
जैसे कि ऊर्जा, संचार, यातायात, शिक्षण संस्थाएं आदि। ठीक है, तो यहाँ तक जो वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है। वीडियो अच्छी लगी है तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। एक क्वेश्चन का आंसर मैंने आपसे पूछा, अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा होगा और आपको कितनी नॉलेज है तो उसके आंसर आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं। यदि आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने हैं या फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं और इनको जो है पढ़ सकते हैं। ठीक है, साथ ही साथ यदि आप मुझे Facebook, Instagram और Telegram पे फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching.